जुन्जुनों के पचेरी थानान तर्गत भालोट के बैनपाल शूटर के भाई के हत्या की मामले में पचेरी पुलिस को बड़ी कामयाभी मिली पुलिस ने पडोसी को हत्या के आरोप में गिरिफतार किया है आरोपी मनोजुर्फ लख्मी को कोट में पेश किया गया जहां से पुलिस ने वारदात में काम ली गई बाई डंडे बरामत करने के लिए तीन दिन के रिमांट पर लिया गया वहीं अब पुलिस आरोपी से पुछटाश कर रही है आरोपी ने पुनारनी रंजिश को लेकर हत्या करना कबूला है साथ ही वह भी बताया है कि हत्या से पहले शराप पार्टी भी की दरसल पचेरी पुलिस को लख्या वाली धानी की पुरानी धरमशाला के बार खून से लत्वत राजे सुर्फ गंगाराम का शव मिला था पुलिस ने स्फल की टीम को बुला कर साक्षे जुटाये और सीसी टीवी केमरों की फुटेज भी खंगा ले रंजिश के एंगल को लेकर दोस्तों और पडोसियों से पूश्टाश की गई हत्ता ग्यारोप पडोसी मनोजव लख्मी को गिरिफ्तार कर लिया गया पुलिस तारीकों सामगों लख से वाल टारी में राजे शुरूफ भंगा राम था उसका मडर हो गया था इस वामले में संदिक पूस्ताश की गई ती तकनी की साक्षे एंगों भी दोग स्कोट एपसल इनसे जो भी साक्षे एक्परिट किया गयते और संदिक पूस्ताश की अधार पर मनोजव लख्मी उतर दरमचन गाट बालोट गया उसको गिरफ्तार किया गया वरतमा ने कोर्दों टेस करके 3 दिन का पुलिस रिमान लिया गया थाकि गटना के बारे में जो भी चीजे फिय प्रीबद्की ब्साइकल लेट हो गडरहे वो भरामत बने इधारे और दूसरी का गटना की को उसके बारे में जान करनी को जाए पहले से पुरानी आपसी रंजिस है, उसी की रंजिस भी बदला लेने का अधार बेती है।